हेलो एवरीवन तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मेरा पहला टिप है, देखिए इस तरह के घर में बहुत सारे ताला होते हैं, देखिए, और चाबी भी इस तरह से एक ही में रखने की वजह से मतलब घर में सब लोग मतलब कंफ्यूजन होते हैं कि कौन सा ताला का कौन सा चाबी है। तो क्या होता है, चलो हम लोग तो पहचानते हैं लेडीज़ घर में जो हमेशा लगाते हैं, लेकिन बच्चे या जेंट्स वो लोग को उतना पता नहीं रहता है। दूसरा अगर ताला लगा देते हैं तो उसका चाबी खोजने में बार बार कभी ये चाबी घुसाते हैं तो कभी वो चाबी। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, देखिए मार्कर होगा तो आप मार्कर से मार्क कर सकते हैं या फिर उससे आप मतलब मार्क कर सकते हैं या फिर कुछ अगर लिखना है तो आप लिख सकते हैं। मतलब जो चीज़ ताला में बना रहे हैं या लिख रहे हैं चाबी में भी उसी से करना है। देखिए अगर मार्कर नहीं है तो देखिए इस तरह का नेल पेंट तो होता ही है हर लेडीज़ के पास, तो आप नेल पेंट से भी आराम से कर सकते हैं, उसमें भी जल्दी छूटता नहीं है। तो देखिए इस तरह से दोनों में एक ही चीज़ को आपको रखना है, ए लिखना है तो ए, या तो नंबर लिखना है तो नंबर, मतलब चाबी में भी और ताला में भी उसी तरह से लिखना है। तो तो हम लिख दे रहे हैं, देखिए इसमें ए लिख दे रहे हैं ताला में, तो चाबी में भी ए ही लिख देंगे। तो पहचानने बहुत बहुत आसानी हो जाता है, क्योंकि बच्चे या फिर जेंट्स मतलब वो लोग उतना जल्दी नहीं ढूंढ पाते हैं कि मतलब कि ये इस इस ताला का चाबी है। तो इस तरह से अगर लिख लिख देते हैं तो पहचानने में बहुत आसानी हो जाता है, बच्चे भी आराम से ताला लगा सकते हैं या खोल सकते हैं, एक ही बार में पहचान में आ जाता है। तो I hope आपको ये टिप अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो या फिर यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। इस तरह का ही वीडियो लेकर आते रहते हैं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखिए इस तरह से हर चाबी और ताला में इस तरह से आपको निशान बना देना है। तो चलिए देख लेते हैं दूसरा टिप्स। तो देखिए इस तरह का बोतल देखिए अभी गर्म पानी डालते हैं तो रोज़ मतलब रोज़ रोज़ पानी रखने की वजह से उस इसमें से बैड स्मेल आता है। तो इसको साफ़ करने के लिए क्या कर सकते हैं, नींबू ले लीजिए। देखिए नींबू का रस उसमें निचोड़ लेते हैं। इसके बाद बेकिंग सोडा होता है, जो बेकिंग सोडा एक चम्मच डाल देंगे और गर्म पानी डाल के उसको थोड़ा देर के लिए उसको सेक करेंगे या फिर छोड़ देंगे थोड़ा देर के लिए। इसके बाद सादा पानी से साफ़ करेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें से जो भी बैड स्मेल आ रहा है वो सही हो जाएगा, मतलब ठीक हो जाता है। तो कभी भी इस तरह का अगर आपके साथ होता है, इस तरह का जो बैड स्मेल आता है बोतल से, तो इस तरह का टिप्स आप यूज करके मतलब बोतल को साफ़ कर सकते हैं।
तो देखिए इस तरह से सेक करना है।
थोड़ा आगे रखिए वो दिखाई नहीं देता मम्मी लिखते हैं बॉर्डर लिखे कि लिखे ना
इसके बाद सादा पानी से आप साफ़ कर लीजिए। और जो उसमें जो पानी बचा हुआ है नींबू का रस और मीठा सोडा या बेकिंग सोडा को ऐसे नहीं फेंकना है, इसको भी दूसरा काम में यूज करेंगे। तो देखिए इस तरह से कटोरी में निकाल देते हैं और इसको भी इस्तेमाल में लाएँगे, क्योंकि उसमें नींबू और बेकिंग सोडा है तो उसमें दूसरा कुछ चीज़ हम लोग साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह का जो केटल होता है, इसको भी बार बार हम लोग पानी इसमें गर्म करने की वजह से बार बार पकड़ते रहते हैं। देखिए इस तरह से ऊपर बहुत गंदा जम जाता है, तो इसको हम लोग देखिए इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। इस तरह से पूरा सब तरफ़ रगड़ने के बाद जो नींबू बचा है उसको भी अंदर डाल देना है, जो बेकिंग सोडा का पानी है उसको भी। इसके बाद बाद में आप उसको हिला के अच्छे से साफ़ करके सादा पानी से इसको भी साफ़ करके पोंछ पोंछ दीजिएगा। देखेंगे कि बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो I hope ये टिप भी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको पसंद आ रहा है वीडियो तो लाइक किए बिना मत जाइएगा। देखिए इस तरह से नींबू का छिलके सहित इसमें डाल के थोड़ा देर इसको हिला के साफ़ कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो तीसरा टिप्स देख लेते हैं। देखिए इस तरह का जो कांटी होता है, इस इसी तरह से जब हम लोग खरीदते हैं तो इसी तरह से पेपर में मिलता है। और इस तरह से अगर प्लास्टिक या ऐसे ही छोड़ देते हैं तो मतलब जब निकालते समय हाथ में चुभ जाता है या इधर उधर गिर जाता है। तो इसके लिए आप क्या करिए, देखिए इस तरह का डब्बा अभी बहुत मिलता है, कुछ भी लेते हैं ड्राई फ्रूट वगैरह तो उसमें इस तरह का डब्बा आता है, तो आप उसमें इस तरह से अच्छे से रख सकते हैं। देखिए कितना अच्छे से ट्रांसपेरेंट है, तो ऊपर से ही दिख जाएगा कि इसमें क्या रखा हुआ है और खोजने में आसानी होता है। तो देखिए चौथा टिप्स है मेरा, देखिए इस तरह का जो कैरी बैग आता है, देखिए अभी कपड़ा वगैरह कुछ भी खरीदते हैं तो इस तरह का कैरी बैग मिलता है। तो देखिए इसको इस तरह से काटेंगे, देखिए इस तरह से हम काट लिए हैं, तो इस तरह से काट लेना है। तो आप इसका क्या बनाएँगे, देखिए इसको हम जब भी देखिए कलर वगैरह सर में जो लगा लेते हैं मेहंदी वगैरह, तो उसमें सर में हम लोग जैसा टोपी जैसा जो होता है उस तरह से इसको पहन सकते हैं। या या फिर आप जिस तरह से कभी बहुत ज़्यादा तेल लगा लिए धोने के लिए थोड़ा देर पहले, या फिर बाल को या कलर कर रहे हैं तो उसमें भी आप इसको पहन सकते हैं। देखिए इस तरह से, तो इसको देखिए उल्टा कर लिए हैं, उल्टा करके फिर उसमें रब, आपके पास अगर इस रबड़ होगा इस तरह का तो आप उसमें लगा सकते हैं। तो देखिए नहीं होगा तो तब आप उसके हिसाब से थोड़ा सा अपना सर के हिसाब से भी सिलाई करके आप पहन सकते हैं, ऐसा बात नहीं है। देखिए हम इसको इस तरह से रब, रबड़ जाता है उसको सुई धागा की मदद से सिलाई कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से चारों ओर सिलाई कर देंगे अच्छे से। तो देखिए इस तरह से सिलाई करने के बाद बन जाता है। देखिए इस तरह से।
जब भी बालों में मेहंदी लगाते हैं या हेयर डाई करते हैं तो देखिए हेयर डाई के बाद आप इस तरह से बालों में मतलब सर में लगा के आराम से घर का काम कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you.